नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप dream11 एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं और जब भी आप अपनी dream11 एप्लीकेशन में उसको ओपन करते हैं या फिर कोई टीम बनाने का ट्राई करते हैं या फिर बैलेंस ऐड करने का ट्राई करते हैं, किसी कंटेस्ट में ऐड करने का ऐड होने का ट्राई करते हैं, तो आपको जो है कुछ इस तरह से प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। आपको लिखा आता है you can't proceed here if you are from Andhra Pradesh, Assam, Nagaland, Odisha, Sikkim और तेलंगाना। अगर आप सब इन स्टेट्स वगैरह की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ रही है इन स्टेट्स में रह के, तो आपको क्या करना है आज की वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पर दो सॉल्यूशंस मैं आपको बताऊँगा, उन दोनों को अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम 101% सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा दोस्तों। अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि अगर उनको ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो चलिए जान लेते हैं कैसे हमें dream11 की ये प्रॉब्लम जो है उसको सॉल्व करना है। सो गाइज, सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, ऐप्स पर क्लिक करिए। Then उसके बाद मैनेज ऐप्स है, मैनेज ऐप्स पर आइए। उसके बाद सर्च बार में अपनी एप्लीकेशन को सर्च कर लीजिए, dream11 को। ड्रीम आ चुकी है dream11, इसको ओपन करिए। यहाँ से ओपन करने के बाद यहाँ ऊपर की तरफ स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर क्लिक कर लीजिए। Then उसके बाद क्लियर डेटा है, क्लियर डेटा पर आइए और इसका क्लियर ऑल डेटा कर लीजिए। आपको यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा करना और बैक आ जाना है। Then अपनी एप्लीकेशन को ओपन करके फिर से देखना है। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको एक और काम कर लेना है, प्ले स्टोर में आपको फिर से आना होगा। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, जीपीएस इम्यूलेटर। ये वो एप्लीकेशन है गाइज, आपको आपके प्ले स्टोर के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ से प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे आपको इस डाउनलोड करेंगे आपको यहाँ से इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपको इसका इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, थोड़ा सा वेट करते हैं। कुछ इस तरह से आपको इसका इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपको करना क्या है गाइज, यहाँ लोकेशन का ऑप्शन है बीच में सेंटर में, इस पर क्लिक करिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर आपको गो टू डेवलपर ऑप्शन दिखा देगा। अगर आपने डेवलपर ऑप्शन ओपन नहीं किया वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर कुछ इस तरह से ऑप्शन ना आए तो आपको डायरेक्टली सबसे पहले करना क्या है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में क्लिक करना है। उसके बाद M I U I version है, इस पर जो है 7 से 8 बार आपको क्लिक करना है। जैसे आप 7 से 8 बार क्लिक करेंगे आपका डेवलपर ऑप्शन जो है ओपन हो जाएगा, अनेबल हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ही आपका डेवलपर ऑप्शन अनेबल हो जाए स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर एडिशनल सेटिंग देखने को मिलेगा, एडिशनल सेटिंग में आ जाइएगा। Then उसके बाद स्क्रॉल करिएगा नीचे, यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ।
और यहाँ पर सबसे नीचे एक सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगी, सेलेक्ट मॉक लोकेशन ऐप, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। देन उसके बाद जीपीएस सिमुलेटर है, इसको सिलेक्ट कर दीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ पर सिलेक्ट हो चुकी है। उसके बाद बैक आइएगा। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर जीपीएस सिमुलेटर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ पर ओके करिए और बैक कर लीजिए नो करके। तो यहाँ पर लोकेशन है, लोकेशन पर अलाउ, ऊपर आपको डालना होगा सर्च बार में यहाँ पर दिल्ली, दिल्ली डालना और सर्च कर देना है। देख सकते हैं ये दिल्ली की लोकेशन है गाइज। आप यहाँ से ओके कर दीजिए, अलाउ कर। तो आप देख सकते हैं दिल्ली की लोकेशन आपको ऊपर से सेट करनी होगी। सर्च कर लेंगे यहाँ से। सर्च करने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली दिल्ली की लोकेशन आपको यहाँ से सेट कर लेनी है। और यहाँ पर देख सकते हैं location set while using this app, यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। आप जैसे ही दिल्ली की लोकेशन सेट कर लेंगे, आप जाकर जो है आप अपने dream11 एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। आपको फिर से वो एरर देखने को नहीं मिल, मिलेगा गाइज। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइज आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.